नमस्कार हल्चुन में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डालते हैं अपने शहर और आसपास की हल्चुल पर हुश्यारपुर के टालीवान महिलपुर सडक मारक पर एक इनोवा गाड़ी पानी के तेज बहाव में बही एक ही परिवार के नौ सदस्यों सहेत ड्राइवर की हुई मौत मुगा के गाओं भुगीपुरी के पास एक कार और मोटरसाइकल के वीच वी बिशन टकर मोटरसाइकल सवार बाप बेटे की मौके पर गुई मौत फरीद कोट के गाओं शेर सिंग में ग्याद प्यत्योंनीक बज़ोर करका किया गतल पुलिस जांच में जोटी हुई और अब हल चल विस्तार से फोश्यादपुर के टालिवाद महटपुर सड़क मारक पर गत दिवस मुसला धर बारिश के चलते जल स्तरफ बढ़ गया और एक इनोबा गड़ी पानी में बहगे इस हासे में गड़ी सवार आठ लोग पानी के बहाव में बहगे जरन गाड़ी खड के रेंप पर पानी के तेज बहाव की चपेट में आगे विगटना के समय रास्ते में पड़ी खड का पानी उफान पर था और सभी वहन कुछ देर के दिए रुके हुए थे इसी तोरान एक हाईडरा मशीन का चालक पानी पार करने का प्रियास कर रहा था और इनोवा कड़ी का चालक भी उसे की पीछे चल पड़ा गाड़ी पानी की तेज बहाव को सहन नहीं प्रपाई और पलटते हुए खड में जाग ली तो वहीं स्थानीय लोगों ने जल्दी की जाहत कारे शुरू किया और दो लोगों को बाहर निकादा लेकिन वे मृत पाई गई गई बाकी छे लोगों की तिलाश अभी भी जारी है वहीं एंडी आरेफ की टीम घटनास तलप पर पहुँच को एक गोरतलप रही की हासे में मारे के लोग एक ही परिवार के सदस्य थे और उना के देला गाउं के निवासी थे वहीं मृतकों की पहचान दीपक भाटिया, पिता सुर्जीत सिंग, मा, परमजीत को और चाचा सरूप चंद, चाची बिंदर, चाची शानू और उनके बचे भावना, अंकू, हर्शेत और ड्राइवर भी इस साथ से में शामिल था दीपक भाटिया की राई की गाड़ी से नमा शहर में एक शादी में शामिल होने के लिए जा रहे थी वहीं, धुर्गटनक बादस्थानिय प्रशासन और बचाव दल राहत कारियों में जुटे हुए हैं, जबकि पूरे इलाके में शोग की लहर तौड़ गी जड़ी शारपर डिस्टिक देवेचे जेज्जों विखे होई है, जड़ी खाट देवेचे एक हमाचल दी जड़ी अनोवा सी जड़ी रूड़ गही जाते हैं, जड़ी ग्यारा मौतान जो सुनन चाया हुए हैंने, तो नौ बड़ी जागी हैं दो वजे लब रहने, तो बहुत माड़ी कटना है, आजे शारपर डा हर व्यक्ति जेसे उनके बहुत दुखी है, कि जिते शारपर डा ना आंदा शारपर डे ना आग रगलू दुखता हुंदा है, वाकि बाड़ी आईज ने, तो एड्मिस्टेशन भी लगगा हुए है, जो भी नदी प्रस्ता आय है नहीं कि नो देट्वनियां से दो बोडी अंदर के साथ जी बार की ने, चलो एक्ति होर हैगियां, मौर चीज हैगियां, उत्य अपर खा देने हैं, उन्हें इद्धा निकटना है, यह हर शारपर वासी जड़ा दुखी है देनाल, पे आपा एदा हल करवाने हैं, बोडी बड़ा दुख है, जिड़ा के शब्दा देनाल पूरा नहीं हो सकता, परवार ही एक तरहना पूरा खत्म हो गया, बहुत बड़ी माड़ी कटना होई है, जो भी हो सकता है, मैक्सिमा मेना दापस से जोग करांगे, कि इन अनुशार पर देन्दर को तक्लीफ ना है, बड़ सारे ही मेंबर है, भारा मेंबर है, ड्राइवर समेट, और सब तो दुखदाई गाला है, पुलिस अफसर से बाने थे खड़े है, मौक के देड़े पुलिस जी ऑफिसर खड़े सी, इनना ने भी रोक्या, और अलाग के देड़े लोग उते खड़े से गे, वह उतो जाके आ पर रुखजा ना गड़ी पाई, और होल गड़ी एंवी सी गिया, तो बहुत दुखदाई कटमा परवार खतम हो गाला है, बहुत खतम हो गाला है, बहुत दुख है, सरकार वलो, मांजों को मुकमंत्री पवांत्मान जी दे वलो, अडे रिजास्ट्र मैनेजमेंट दे वल लग खर वी एजड़ा हरे परवार्दे हरे एक मेंबर दे लेगा, जड़ा है उनने क्या है और उनने क्या पर इस राशी ने जड़ा है गा प्रंत जारी की तजाएगा, इदे विच देखो इस अधिक्या रहा है कि द्रैवर दी गल्पी सगी, परशाचनलों भी इतना निक मोगा के बननाला रोड पर बुगीपूरा काम के पास एकार और मोटर सैकल के बीच जबरदस टकर होगी, तो वहीं टकर इतनी जबरदस थी कि मोटर सैकल सवार दो लोग बिता और बेटे की मोके पर ही मोथ होगी, गौर तलब रहे कि मोटर सैकल सवार दो पिता और पुत्र मोगा के गउं महरू की रहनी वाली थी, इस दोरान समास सिवा सुसाइटी ने मोके पर पहुंचकर ख़एलों को मोगा के सरकारी अस्पताल में पहुंचाया, जहां डॉक्टरों ने उन्हें मिलता घुशित कर दि अन्हें मोगे तो जड़ ना हुंदे हुए है मेन हाईवे ते चड़े उठे अले अग्सिदेंट ने अग्सिदेंट को फ़घी को यह कुए सब्सक्राइब कारे सी जी रैयान नम्बाबार दे नंबर रही वह एदरो बर्नारा साइट तो इतरो मोगा साइड अंटरकारी से मुंदा आधाना श्राप्ठी और सब्सक्राइए अर्षणी अर्थ एक साल खुछा है और जिए शोटे शोटे दो बच्ची है और जे इस डिए पर पारपूर कर दोग्ड़ा जिए विए जिने नाल गधी एक्सिड़ाट अग्डिए और फ़टे यह विए तो फड़े जोग विए छोगनेगाले किरें बंदेयों की रही है, हाँ थे रिते हाऊahan ठेकर मोट्वीं होडगे से आपनी गहान ही एक करी रहले हैं पहोंडे आपकर में आपका होड़ा ही तन्हों अपैस्टिफी प्रेंशन समा कंड़ाइब के लिए सभात्यानि और सुल पारले बाइपास ते एक एक्सिरेंट होया कार ते मुड़ से हैं कल दा जिनना दी हाल तो बहुत घंबी रहा अनू कॉल आउं तो बाद असी एमर्जंसी गडियां दो में लेके मौक के ते पहुंचे जाके देख्या हाल ते घंबीर सी व्यक्तियां दी उनना वसी गडियां पाके शिवल हॉस्पिटल एमर्जंसी ले आये जित्थे आके डॉक्टरा ने चेक अप कीता ते दो में व्यक्तियां नू मृतिक करार कार देता अगली कारवाई डॉक्टर साहव ते प्रशाशन कार रहे है लोक्य ते जागे लोकाने को दस्या भी किमें होया अक्सिरेंट सब्सक्राइब मताबके मृट सेंकल सुवार्ट एक स्वेफ्ट कारदा एक्सिरेंट होया जो मृट सेंकल सुवार्ट सी तो दो में व्यक्ति प्रशाशन थे मेरों पेंड़ दे सीगे ते वार्सा था कुछ पता लगया है वार्सा आगया जी होना थे होस्पिटल ए तो expressed ab dancing आगया व्यक्ति की प्यारा सिंग के तो पर हुई है जिसकी परिबार में उसकी पतनी और तीन बेटियाँ रह रही थी जबके उसकी बाकी तीन बेटियों की शादी हो चुकी थे गाउसियों की मृत्त था Ida की शे बेटिया जिन में से तीन की शादी हो चुकी है गुटना की रात मृत्ता की पतनी और बाकी तीन बेटियों, बेटियों अपनी एक शादी शुदा बेटी जिसके जहां बच्चा होने वाला है था उसके पास गई हुई थी और मृत्ता घर में अकेला था सोबे जब इस घटना का पता गाववासियों को चला तो इसकी सूचना तुरां तो पुलिस को दे दीगी गाववासियों के मताबिक प्यारा सिंग बड़ा ही नीक व्यक्ति था और उसकी किसी के साथ कोई रंजश नहीं थी वहीं घृतना के सूचना मिलती ही डियास पी शमशेर सिंग पुलिस पार्टी से इत मौके पर पहुँच गए इस वरान उन्होंने पताए कि किसी तीस तरह प्यार के साथ मृता के सिर में वार किया गया जिस पर उसकी मौत वीज़ है उन्होंने काया कि फॉरंसिक टीमें और डॉक्स कॉइट की मदद से जांच की जारी है जल्द ही अरुपियों को काबू कर दिया जएगा फरीद कोट से हल्चर के लिए गुर्पित सिंग की रिपोर्ट आज जिस अगाले ना दी बेटी वही एकको अनों बच्चा होन वाला सी विए रहात उते गई सिस्वा आठ्वाज के वी में रते मिनता पतल के एक प्यारा सिंग नादा वेक्तिया जी पेंड़ शेर सिंग्वाला है दे पीएस साधिका जी इनने पंजाकु साल दी हमरसी त पारी अफसर पहुंचे जी जदो जाके देख्या वाक्यों देख्या है और काफी फोन वगरा डूला है और एक किसे ने बुरी तरह नहीं सट्टा मारके उंकतल करता है जिस तरह हैं एक बलंट वैपन बरते हैं लगदा एक शार्प हैजड कोई वैपन हैगा तो भी हैड़ सकौर सारी एक हैं जल्दी यसी क्रेक कर रहा है अमरिसर के बस टैंड के नजदीक आई टी एच मारकेट में कपड़े की दुकान में चानव आग लगी फिलहाल आग लगने का करन पता नहीं चल सका है मिली चानकारी के मताबिक ये कपड़े की दुकान तीन मंजिला थी जिस लोगों ने दमकल विभाग के अधिकारी को सुचित किया इस दौरान दमकल विभाग के अधिकारी पर पुलिस अधिकारी भी मौके पर पहुँच गया और आग बजाने में जुट गया इस दौरान दमकल विभाग की तीन गाड़ियों ने मौके पहुँचकर आग पर काब पर पहुंचे हैं और जांच कर रही हैं उन्होंने कहा कि फिल्दाल नुकसान का पता नहीं चल सका है वहीं उन्होंने कहा कि शायद आख लगनी का करण शॉट सर्किट हो सकता है अमरी सर्च से हल चल कि दी सुनिल खोसला के दी पूर्ट मेरा ना अश्या जी सेवासंटी फारवेटा अस्ति राम तो आया हैं उच्दर पला सानु टोन आल तो तुलाव मिली सी के आईडिया जो मार्केट देवेट्चा इक सो ते नंबर दुकान चाक लगई है यहां कोशिश घा नहीं कोशिश घूरीन है कारण तो उन मालकां ने बात चाप्छागेचा है चिसे कारना करके अगल रगई है उत्याच मारकेट देवेट्जा भीजिवेट्पटे ए फुर्पड़े किसे कारना करके आगल अगल लागी है अमरिसर के बस स्टेंड के पास एक निजी वोटन में पुलिस की याड़ से 15 अगस्त की मदे नज़र तलाशी लीगी इस दोरान होटन में चार जोड़े ऐसे काबू किये गए जो उनके पास से होटन को चला रहे व्यक्ति द्वारा कोई भी आईडी प्रूफ नहीं दिया गया इस मौके पर पुलिस अधिकारी ने बताया कि पंधें अगस्त को लेकर होटनों में च लड़कियां और चार लड़कों को पकड़ा है जिनों ने होटन में कमरा तो लिया था लेकिन अपने आईडी प्रूफ नहीं दिये थे जो इसके चलते पुलिस ने इस मामने में होटन चलाने वड़े व्यक्ति को उतार कर दिया उन्होंने का कि होटन में मिली लड़कियां अब उनके आईडी प्रूफ लिए जा रही हैं अम बिसर से होल चल के दिए सुनील खोसला के लिपोर्ट होटर सा रेट बर 15 स्बंदवे स्पेशल अपस्ट भी होटल को रहा हो जड़ी होटल अब बिना डाकूमेंट ना लगांगों में दो शरीपोरे बिना डाकूमेंट लिए होटल लगांगों देख तो और सबंदवे ज़िए ज़िस पहस चाईगे ने चर्श चेकर नहीं जा ज विखें वह गया सितने विप्टम नतीन विध्य नहीं के दिखकेद के सुपरीवर्ट में आपके सोब्सक्राइब करें नहीं होसा दो कि पर नहीं होते ही जब हैं सब्सक्राइब करने के लिए गतरात्री बठंड़ पुलिस्वारा एस्पीडी अजवे करन्थी के नेतरित्व में शेहर के भिविन होटलो धपों को चेक किया गया इस दोरान बड़ी संख्या में पुलिस करमचारियों द्वारा होटल का रिकॉर्ड चेक किया गया और हिदायत की गई कि अगर कोई व्यक्ती संदिक दे नज़ाराई तो तुरंत पुलिस को सुच्छ करें वहीं एस पीडी अजे कांथी नहीं बताया कि बठंडा पुलिस दोरा नाइट पट्रोलिंग के चलते शहर के रेटवे स्टेशन बस टेंड और अलगलग जगहों पर बने होटलों को चक किया गया वो होटल में ठहरे लोगों के बारे में जानकरी भी दी गई वहीं उन्होंने कहा कि होटलों के रिकार्ड चकी के देरा तक खुले रखने वाले धाप मालिकों को चेतानी भी धी गई अगर फिर भी उनके द्वारा देरा तक धापे खुले रखे जाते हैं तो उनके किलाफ सक्त कारवे की जाएगी वहीं उन्होंने कहा कि 15 अगस्त के मद्दे नजर बठिंडा पुलिस दोरा चप्पे चप्पे पर पैनी नजर रखी जा रही है और शेहर भी जगे जगे नाकबंदी कर वहनों की जाच की जा रही है अज बठिंडा पुल्स वल्लो नाइट डॉमिनेशन एक्सरसाइज दे दुरान होटेल्स तब बे ते होर पब्लिक प्लेसेज दी चेकिंग इती जा रही है एस तोलावा जड़े शेहर दे मेन पॉइंट्स हैगे ने उत्थे भी फुल्स दे नाकबंदी लगाए गए ने ते पंदरा अगस दे मदे नजर हर शक्की बंदे ते नजर रखी जा रही है ते इसनों भी जड़ा भी बंदा कोई मावल खराब करने दी कौशिश करूगा ते पुल्स ओदेली पूरी अलर्ट हैगी है ते असी होना ते खिलाफ सक्त कारवाई करांगे पंदरा अगस दो भारत देश आजाद हुआ था वही आजादी दिवस को लिक पूरी देश में हर घर तिरंगा महिम की शुरुआत की गई है पंजाब के सरहदी जुला फिरोस्पुल में शुहीद भागा सिंग युनिवस्टी से सारागडी गुरुद्वरा साहिब तक एंसेसी क्रेडिट ने तिरंगा यात्रा निकाली तो वहीं हाथों में तिरंगा पिकड़ कर भारत माता की जयगोश लगाईगे वही तीर हैं पंजाब बटालियन के सुबेदार मेज़ोर नरेंदर सिंग ने बताया कि माननी परधान मंतरी नरेंदर मोदी की तरफ से हर घर तिरंगा मुहीं की तहत शुहीद भागा सिंग स्टेट युनिवस्टी से लेकर गुरुद्वरा सारागडी तिरंगा यातरा न परधान मंतरी श्री नरेंदर मोदी देशा निर्देश उंसार हर घर तिरंगा जागरुक अव्यानु भागार आदेन देली लोगां आम लोगानु मतलब एहदे प्रधी जागरुकरन दी एकडी के यह रैली दा आरांब सिहीद पक्त सेंग स्टेट जुनिवस्टी सुरू होके फ्रोज पर केंटर दे अलाग अलाग रस्तियां दे विचू निकल दे होए एक ते आज सारागडी गुर्द्वारा साभी के संपन्न होई है एस दा अजोजन हैड़कॉर्टर एंसी सी लद्याना दे अधीन 113 पंजाब बटालियन एंसी सी बल्लों कीता गया और एस द बच्चा ने हिस्सा लेया एक और मोटीव ही कि साथे जड़ा जुवा भर गया ओ अपने देश दे प्रती समर्पत देश पक्ती दे प्रती जागर को होए और दे नाल नाल नश्यादू भचन और स्पैसलिए एस एंसी सी दे सारे स्टूडेंट्स साथे बिच अलग लग ज बन दिता है ते एसलिए मैं सारे अंदा बहुत-बहुत तनवा दिया है स्टेड बैंक ओफ इंडिया के चेप्में दिनीश खारा सेथ शक्तिपीट श्री दीवित तलाव मंदिर में नतमस तक हुई इस दोरान इननोंने ही अपनी परगरिक सदस्यों के साथ मंदिर में माता टेक मातनीपुर माल्नी जी का आश्रब हो प्रत किया इस मौके पर उनके साथ बैंक के वरिष्ट अधिकारी भी विशेश दोर पर उपस्ते तरह है इस दोरान मन्दिर Πरिशत में उनके पाहुंचने पर मंदर प्रमंथा कमेटी के रधाक शर्दैनिक सवेरा के मुखिस समबादक, शीतल वेजों मंदर प्रमंथा कमेटी की महासजी विराजेश वेश तथा, अन्य सादसों ने उनका गरम जोशेश से स्वाकत किया. जुरान श्रीवे जुवा मंदिर प्रमाथा कमिटी के पदादिकारियों ने चेर्मन दिनिश खारा को मंदिर की प्राचेन इतिहास से अगद करवाया उन्होंने कहा कि ये मंदिन ना किबल जालंथरा और पंजाब बलकि देश विदेश के लाकवं को रूडो शुर्धनूं की इसी मास्था का केंदर बना हुआ है जो भी वक्ते यहां शुर्धा भाव के साथ दग्तमस्ता होता है मां उनकी हर मनोकामना पूर्ण करती है इस अफसरपन माथा टेकते समय चेर्में दिनेश खारा ने विदिवत पूजा अर्चना भी गी और माजी का आशिरवाद भी प्रप्त किया इस मौके पर रवी ककड वरेंदर मलोतरा एड़ोकेट मनमोहन शर्मा सुरेंदर अगरवाल मनमोहन सिंग स्बी आई के सीजीम कृष्ण शर्मा जीम मनरंजन पॉंडा डीजीम विश्वनात यादव आर्बी विंदरपाल सिंग कालड़ा किशन सिंग चीफ मेनेजर विंदर कुमार हरजीत सिंग नरेश रतन आफशीश कुमार दान्टवक केलाश संजे शर्मा उप्रबंधक इशा सूरी अनुराधा अर्चना पवन बसी भी मौजूद रहे जालंदर से हलचल के लिए कैमरामें सुरेंदर बावकी लिपो जालंदर में गत दिवा सुबे से लगातार हो रही मुचला धर बावरिश ने शहर को बाड़ जैसे स्थिती में डाल दिया सुबे के सब तेज बारिश के साथ ही दोबहर एक वज़ोई तक रुकरुक बारिश का सिंसिलाः चारी रहा जिसके परिनाम सवरूप शहर की अधिकांश सड़के पूरी तरह से पानी में डूप गई वहीं दुकानों और मकानों की स्थिती भी धुंभी रही बहुत सी जुकें पूरी तरह से पानी में डूप गई संडे मार्किर जैसे की रेलिक बाजार और शेखां बाजार सहित अन्या प्रमुख बाजार भी बारिश के कारण पारी में डूप गए मखदूम पुरा इलाके में लोग बाल कियों से अपने घरों में पानी इकालती हुए देखे गए जब की सेंट्रल ट्रावन में कारे पानी में तेहरती हुई नजर आई तो वहीं चार घंटों की लगाता है मुसरत अर बारिश ने शेहर को पूरी तरह से जल्ड मगन कर दिया जो से स्थानी निवासियों की कठनाईया और भी बढ़ गई बारिश के बाद लोग प्रशासन की योजना और दावों पर सवार उठते गए नजर रहे इस तेथी ने निगम प्रशासन की तैयारियों और दावों की कोल खोल दियों जिसे प्रशासनिक विफलता और शहर की जल निकासी विवस्ता पर गंबीर प्रशन उठ रही है। इस तेथी ने निकासी विफलता और शहर की जल खोल खोल दियों जिसे प्रशासनिक विफलता और दिया। स्वर्गे लाला जगदीश चंत्र गुप्ता और स्वर्गे विमला तीवी गुप्ता की याद में उनके परिपार के दुबारा लगाएगे लंगर। जैमा सिवक संग बाजार पीर बोदला के तरफ से भी लंगत लगाया गिया। माच चमुंडा देवी से हलचल के लिए कैमरा मेर रिजनीश शर्मा के साथ कुछ चाबला की दी पूर्ट। माच चमुंडा देवी से लंगर समति विए लगातार लंगर लग रहा है। जागरन तेरा द्रीकनु तेन मंगलवार महाराणी दरवार जैंदर होका। सारे संगत नो बहुति की दिया जागरन चाह। वो देविच वर्नमदानान पाड़ के लंगर वाले अस्री ब्रेमि अन पाड़की दिया जागरन चाह। सारे जंगे दे चर्णाज बेंती हैं भी उजागनन त्याओं साथे मुख्या देती पाउशी तलवेदी हैं हर साल साथी बहुत मद्द कर देयां तनों मनों तनों असी एस महरानी भी बेंती कर देयां विवनानु तंदरुस्ती दवेदे खोड़त रखियां दवो ऐसा नहीं समयदी से बढ़त दर भी आता हैं यह मुझा करना चाहूंगा और दाई देना चाहूंगा कि मां के चर्णों में हाजरी लगाई है हर बार लगाते हैं और जो लाखों क्रोड़ों भगत जो माता के दर्शन को आते लिए इतनी सुंदर और इतनी बड़ी वहस्ता देखिए इससे बड़ा कोई अच्छा काम नहीं हो सकता है सभी जो ट्रस्ट के सिदस्य है जो सुद्धी है उनके सिदस्य है और जिन जिन कभी यहां पे सही होग है उन सब करता हूं और आसा करता हूं कि पातराणी आप सबकी और जितने भी सदालों यहां पे आए उनकी मा जैमा भावाजीव साथे लंगर से में एस्टीय अचाने ना बहुता महाल करते हैंगी है जैमा जैमा भावाजीव जी अश्री चुमणधेभी, शेवत शंग जलंदर तर ाबीच न्यवेचे हर सावी तरह जी शीवगेशी चिड़ेकाओं नालती। हर साल रखने लगाने हैं तो ऐसी चियाम लाहे हरी जलंदर तरहुदान अपादेजी को बहुत पताई। तो हारो का सीजन शुरू हो गया है तो वही रक्षा बंधन को लिकर बाजार पुरी तरह से सच चुके हैं इस्के चलते, इस बार पुजा रक्षी में लाइट राखी, टेडी राखी, बच्छों के लिए ट्रोय राखी, भैयः भवी राखी, स्टोन राखी, भईया भवी पेइर सेट, एडी राखी, कुंदन राखी, खाती शाम राखी, राम मंदिर और स्री राम राखी भी काफी प्रचलित हो रही है, सावन की मौसम भी भोले शूंकर की स्पेशल राखियां, रुदराक्ष राखिय डमरो और त्रिशूल वाली राखियां भी लोगों को बेहत पसंद आ रही हैं, इस अफसे पर सत्पाल गुंबर, अनिल गुंबर, आचल गुंबर, सुनिता रानी, मनत, स सुरज, आकाश, दिपक, मनेश, रामचंदर, रागिनी, वीना, अनिता भी मौजूद रही, जालंदर से हलचल के लिए कैमरा में सुदेश भगत की रिपोर्ट मार कीरद एक साहभ ना रख लिए सारे तवहार शुरू होनगे, अनिल भी मार कीरदा महौल सगी होगा चाहर पुचे राख हो गुचिया हो थाए, से लुट अप नवे नवे डिजेशना अप लिप स्री लित कर्न नवे डिजले ख कर्जंगे हो हमे giving दिर करूद और रहे ज़ल्दी जड़ा है नुटिए लिए टूर नाशक लिए होंगा है बाकी बच्चेया थे लाउट लेट लिए इतम भी है बच्चेया थे वह लाइट लिए इस दोरी मोन हो गया बैंटन हो गया स्पाइडर मैंनों हर तरह दे जिस तरह बच्चे नू ट्वाइस चाहिए दे उस तरह दे आइत्मा है वही बस बच्चे ली जो बच्चे नू खुद अट्रैक्टिव कर गेर बच्चे खुद जाके आए लें कि मैंनू ममा आई हुई चाहिए रहे मैं होल कुछ नहीं लेना मैंने बरास्ट हाई काँ चाहिए वही बाफ्याव आई है वही ठड़, को सब्सक्राइब कर मैंने देक कर दो हैं तरह सिपनाना से चलिय थि तरह कोले है ससे मार्किर है हैं किस भी गया है है कि उबराल देखे जाएत नहीं किस तरह हैं सृ़ है बाजार थे कोई बारिश दावी पर बाप आप आज अजा अजा बोच वेरे उमीद सी, संड़े होता है, संड़े सारे उमीद होती है जाएगा लिगना स्वेरे स्वेरे बारिश पैनल काफी मौल थोड़ा है को मैंускते होती हैं बारिश भाड़ा होती है। वे शावी फकेट आप जोड़ा होती है है कि अमिदि बाक यहां बाके भड़िया जांगे। दोड़ लो बाके की उचाहाल होती है जरोम आफ तो मतना मौड़ भी तूर बागेगाश बादूर स्थाण गोज不錯 और अब अन्त में हल्चल की गतिविदियों पर एक नजर फिर से हुश्यारपुर के टालिवान महिलपुर सडक मार्क पर एक इनोबा गाड़ी पानी के तेज बहाव में बही एक ही परिवार के नौ सदस्यों सहेत ड्राइवर की हुई मौत मुगा के गाउं बुगीपुरी के पास एक कार और मोटरसाइकल के वीच वी बीशन टकर मोटरसाइकल सवार बाप बेटे की मौके पर गुई मौत फरीद कोट के गाउं शेर सिंग में ग्याद प्यत्योंनिक बज़ूर करका किया गतल पुलिस जांच में जोटी इसके साथ ही अब तक की गतिविधिया समथ होती हैं और ताजा चौन कर के लिए दिखते रही हल चल